सभी साथियों को मेरा नमन। मैं team star classes से आशीष तिवारी एक बार पुनः आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम आपके सामने राष्ट्रीय उद्यान एवं वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में आपसे हम चर्चा करेंगे। तो सर्वप्रथम हम इन दोनों के अंतर को जान लें। क्लियर? तो देखते हैं इसके बारे में। Difference between national parks and wildlife sanctuaries, राष्ट्रीय उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य में अंतर। चलिए देखते हैं। वन्यजीव अभ्यारण्यों का गठन किसी एक प्रजाति अथवा कुछ विशिष्ट प्रजातियों के संरक्षण के लिए किया जाता है। वन्यजीव अभ्यारण्य जिसका गठन किसी एक प्रजाति या कुछ विशिष्ट प्रजातियों के संरक्षण के लिए किया जाता है, अर्थात ये विशिष्ट प्रजाति आधारित संरक्षण हेतु हैं। क्लियर? आधारित संरक्षित क्षेत्र होते हैं, जबकि आपका राष्ट्रीय पार्क का गठन विशेष प्रकार की शरण स्थलों के रूप में संरक्षण के लिए किया जाता है। समझ गए भैया? स्पष्ट आपको नजर आ रहा है। ध्यान से इत्मीनान के साथ इन लाइनों को देखिएगा, वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय पार्क के अंतरों को। चलिए आगे देखते हैं। अर्थात इस विशेष शरण स्थली क्षेत्र में रहने वाले सभी जीवों का संरक्षण समान रूप से किया जाता है। समझ गए? एकदम डाउट आपका क्लियर होता चला चला जाएगा। तो ध्यान से इत्मीनान के साथ वीडियो को अंत तक देखिएगा। अभी आपको और धमाकेदार वीडियो देखने को मिलेगा। अभी हम आपको आगे जो है जितने भी आ, राष्ट्रीय अभ्यारण्य हैं उनको हम आपसे चर्चा करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। राष्ट्रीय पार्क में किसी भी प्रकार के अधिवास या मानवीय गतिविधि की अनुमति नहीं होती है। ध्यान से आपको बता दें हम, जितने भी आपके नेशनल पार्क हैं, राष्ट्रीय पार्क हैं, उनमें जो है अधिवास, किसी भी प्रकार का अधिवास मतलब मानव का तथा मानवीय गतिविधि। मानवीय गतिविधि का मतलब कोई भी मानव का वहाँ पर निवास ना हो तथा मानव के द्वारा कोई क्रियाकलाप ना किया जाए, मतलब उस पार्क में कोई मानवीय गतिविधि मतलब छेड़खानी ना की जाए, जैसे पेड़ पौधों को नुकसान पहुंचाना, जानवरों को मारना, ये जैसी कुकृत्य गतिविधि वहाँ पर ना हो।
तभी यहाँ पे लिखा है कि इसकी अनुमति नहीं होती है। यहाँ तक कि जानवरों को चराने या जंगली उत्पादों को इकट्ठा करने की भी अनुमति नहीं होती है। समझ गए ना भैया? चलिए आगे देखते हैं हम। जबकि वन्य जीव अभ्यारण्य में मानव गतिविधियों को अनुमति दे दी जाती है। वन्य जीव अभ्यारण्य में मानव की गतिविधियों को अनुमति प्रदान की जाती है, लेकिन आपकी राष्ट्रीय पार्क में ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। समझ गए ना? यही इसका मुख्य अंतर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे है आपका, ये बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है, नोट डाउन कर लीजिएगा, इम्पॉर्टेंट में इसको दर्ज कर लीजिए। वर्तमान में भारत में वर्तमान में भारत में 105 राष्ट्रीय उद्यान है, 105 राष्ट्रीय उद्यान है, जबकि अभ्यारण्यों की संख्या 531 है, 531, और जो राष्ट्रीय उद्यान है 105। तो ये आपके नेशनल पार्क 105 हो गए, और आपके जबकि अभ्यारण्य जो है वन्यजीव अभ्यारण्य वो 531 है। क्लियर हो गई बात ना? चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत इत्मीनान के साथ, धैर्य के साथ वीडियो को अंत तक देखिएगा भैया। चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो को। यहाँ पर आपका है list of national park and wildlife sanctuaries of India. अब जो लिस्ट है नेशनल पार्कों की और वन्य जीव अभ्यारण्यों की, उनको हम देखते हैं भारत में किन किन राज्यों में स्थित है। चलिए देखते हैं, बढ़ते हैं आगे की तरफ। यहाँ पर आप देख रहे हैं राजस्थान राज्य का, तो यहाँ से हम शुरू करते हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण, इसको इम्पोर्टेंस में दर्ज कर लीजिए, राजस्थान से पूछा जाता है। तो देखते हैं Keoladeo national park, Keoladeo national park या फिर आपका साइबेरियन क्रेन नामक प्रवासी पक्षी का आश्रय स्थल। केवला देवी जो है आपका नेशनल पार्क तो है, साथ ही साथ जो साइबेरियन क्रेन होते हैं वो प्रवासी पक्षी माने जाते हैं, उनका जो है केवला देवी जो क्या है एक प्रमुख आश्रय स्थल माना जाता है। तो आ, ये जो साइबेरियन क्रेन है ये विदेशी पक्षी होते हैं जो कि समय समय पर ये जो है अपना स्थान चेंज करते रहते हैं। जैसे वहाँ पर ठंड की मौसम ज़्यादा बढ़ जाती है तो वो भारत में प्रस्थान कर लेते हैं। जैसे वहाँ मौसम सुहावना होने लगता है फिर यहाँ से ये पक्षी वापस चले जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं हम। आगे है आपका आगे है Ranthambore national park, Sariska national park, ये आपका आ चुका है। मरुस्थलीय national park, Mukundra hills national park, Ghana पक्षी national park, Mount Abu wild life sanctuaries, मतलब माउंट आबू क्या है आपका, तो ये है वन्य जीव अभ्यारण्य है। तो इसमें से रण आपका बता दें केवला देवी, सरिस्का और घाना, ये तीन प्रश्न आपके राजस्थान से ये प्रश्न पूछ लिए गए थे कि ये अभ्यारण्य कहाँ पर है, ये पार्क राष्ट्रीय नेशनल पार्क कहाँ पर है। इसमें आपका घाना पक्षी विहार, सरिस्का और केवला देवी, ये प्रश्न हमेशा आपका पूछा जाता है। क्लियर? चलिए इन दोनों तीनों को ध्यान में रखिएगा, बाकी का भी ध्यान रखिए, ऐसा नहीं है। और साथ साथ एक आपका कुंभलगढ़ है, उसको भी आप लिख लीजिएगा, कुंभलगढ़ नेशनल पार्क। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे आपका है मध्य प्रदेश। चलिए मध्य प्रदेश का हम देखते हैं, इसके बारे में अध्ययन करते हैं। मध्य प्रदेश में है आपका कान्हा। लेकिन भैया आपको बता दें मध्य प्रदेश तो एकदम भूलिएगा मत, इसको गांठ बांध लीजिए। जितना आप इम्पोर्टेंट समझ लें उतना इम्पोर्टेंट है आपके लिए मध्य प्रदेश। यहाँ से आपका बार बार हमेशा हर बार जितना आप इम्पोर्टेंट इसको दे दें उतना ही कम है। यहाँ से आपका हमेशा पूछा जाता है। इन सा, सारे जो है नेशनल पार्कों को याद कर लीजिएगा एमपी के। चलिए देखते हैं, पहला आपका है कान्हा नेशनल पार्क, दूसरा आपका है पेंच नेशनल पार्क। आपको बता दें ये जो पेंच नेशनल पार्क है ये इसका हिस्सा कुछ जो है आपका महाराष्ट्र में भी पड़ता है। कहाँ पर? महाराष्ट्र में भी इसका कुछ हिस्सा पड़ता है। क्लियर? तो यदि ऑप्शन में मध्य प्रदेश ना दिया जाए, महाराष्ट्र दे दे तो महाराष्ट्र कर दीजिएगा। क्लियर? इस बात को ध्यान दीजिएगा। पेंच जो है बॉर्डर पर है, आधा जो है एमपी में, आधा आपका महाराष्ट्र में। चलिए आगे देखते हैं। पन्ना नेशनल पार्क, ये जो है आपका यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल है। इसलिए हम आपसे कह रहे हैं कि एमपी का एक भी मत छोड़िएगा। कान्हा पूछा जा चुका है, पेंच भी आ चुका है, पन्ना भी पूछा जा चुका है, इसलिए इसको बहुत ही ध्यान से नोट डाउन करते हुए आगे बढ़िएगा। चलिए आगे देखते हैं हम। आगे है आपका Satpura national park, Van Vihar national park, Satpura भी पूछा जा चुका है। बांधवगढ़, ये भैया बहुत ही महत्वपूर्ण बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो कि सफ़ेद बाघों के लिए प्रसिद्ध है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क, समझ गए ना। तो इसको भी आप इम्पोर्टेंट में दर्ज कर लीजिए। आगे है आपका संजय नेशनल पार्क, ये भी आपका पूछा जा चुका है। Madhav national park, Palpur Kuno national park, Mandla fossil national park, Ratapani sanctuaries, Ratapani world ये आपका क्या है? सेंचुरी मतलब वो आपका वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव अभ्यारण्य। तो ये जो है आपके एमपी राज्य के हो गए। तो इन सब लोगों को आप अपने कॉपी पेन में नोट कॉपी पेन के साथ इसको नोट डाउन करते हुए आगे बढ़िएगा। चलिए आगे देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको हम आज वीडियो रख रहे हैं, आपका हमेशा पूछा जाता है। यहाँ पर आपको सभी एग्ज़ाम में ए टू जेड जितने आपके भी एग्ज़ाम होते हैं सभी एग्ज़ामों में आपका एक नंबर या दो नंबर हमेशा पूछ लिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विशेष में आपके सामने कुछ और हम रख रहे हैं। गुजरात के गिर नेशनल पार्क से कुछ एशियाई शेरों को मध्य प्रदेश के पालपुर कूनो अभ्यारण्य में बसाने का सर्वोच्च न्यायालय ने स्वीकृति दे दी है। और सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में है। इसको आप नोट कर लीजिएगा। और साथ साथ ये आप जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है, यहाँ से जो कुछ एशियाई शेर थे उनको जो है पालपुर कुनो, पालपुर कुनो मतलब कहाँ पर पड़ता है पालपुर कुनो राष्ट्रीय उद्यान? तो मध्य प्रदेश में। तो पालपुर कुनो अभ्यारण्य को बसाने को सर्वोच्च न्यायालय ने जो कि स्वीकृति प्रदान की थी, सुप्रीम कोर्ट ने। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, आपके लिए इम्पोर्टेंट्स बन सकते हैं। तो चलिए आप आगे देखते हैं। भैया वीडियो को जो है छोड़ना मत, अंत तक चलिएगा, तभी आपको आपके एक नंबर आपके पक्के होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अरुणाचल प्रदेश में आपका है नामदफा नेशनल पार्क और पखुई सेंचुरीज। तो नामदफा राष्ट्रीय उद्यान है, पखुई जो है वन्यजीव अभ्यारण्य है। इसमें आपका नामदफा आपका पूछा जा चुका है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपके सामने है हरियाणा राज्य। हरियाणा का देखते हैं। इसमें आपका है एक सुल्तानपुर नेशनल पार्क और दूसरा आपका कलेसर नेशनल पार्क। तो ये जो है दो अभ्यारण्य आपके हरियाणा राज्य में स्थित हैं। इसमें आपको बता दें सुल्तानपुर से काफ़ी लोग भ्रमित हो जाते हैं, खास करके यूपी के जो स्टूडेंट होते हैं वो, क्योंकि यूपी में एक प्रतिष्ठित जिला है आपका सुल्तानपुर। सुल्तानपुर एक डिस्ट्रिक्ट है जो कि लखनऊ से लगभग 200 किलोमीटर दूर है। तो जो है सुल्तानपुर एक यूपी का एक प्रतिष्ठित जिला है, तो इस नाते आपको इससे आपको असमंजस की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, इसलिए हम आपको यहाँ पर ये बात बता दें। जो भी भाई बंधु आप जहाँ से भी इस वीडियो को देख रहे होंगे तो इस बात को ध्यान दीजिएगा, सुल्तानपुर आपका यूपी का एक प्रतिष्ठित जिला है, ना कि यह नेशनल पार्क। और नेशनल पार्क कहाँ का है ये सुल्तानपुर? तो हरियाणा राज्य का है। क्लियर? और कलेसर नेशनल पार्क, ये दो हरियाणा राज्य में है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे है आपके सामने उत्तर प्रदेश। भैया आपके सामने है आपका अपना प्रदेश उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में आपका क्या है? एक पहला आपका है Dudhwa national park, Dudhwa national park, और दूसरा आपके सामने है चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार। ये दो आपके जो है उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम झारखंड राज्य में। झारखंड राज्य में आपका है Betla national park, Hazaribagh sanctuaries और धीमा नेशनल पार्क। तो ये जो है आपका झारखंड राज्य में स्थित हैं ये तीन नेशनल पार्क, और आपका बेतला और हजारीबाग ये दोनों जो है आपके एग्जाम में आ चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम मणिपुर। मणिपुर में आपका है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है। क्लियर? तो ये जो है आपका एक तैरता हुआ एकमात्र राष्ट्रीय पार्क है, कौन? केबुल लामजाओ। क्लियर? तो ये आपका भी प्रश्न आपका बन चुका है, समझ गए ना भैया। और आपका दूसरा है सिरोही नेशनल पार्क, दो आपके मणिपुर राज्य में है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम सिक्किम में। सिक्किम में एकमात्र आपका राष्ट्रीय उद्यान है कंचनजंघा नेशनल पार्क। ओके, सिक्किम में आपका कंचनजंघा नेशनल पार्क है, समझ गए ना भैया। चलिए आगे बढ़ते हैं। त्रिपुरा राज्य में आपका है clouded leopard national park, clouded leopard national park जो कि आपका त्रिपुरा में है, समझ गए ना। चलिए आगे देखते हैं हम आगे है आपके सामने तमिलनाडु राज्य। अब देखते हैं इसमें कौन कौन से अभ्यारण्य हैं। Gulf of Mannar national park, Gulf of Mannar national park, Indira Gandhi यानी अन्नामलाई नेशनल पार्क, इंदिरा गांधी या फिर आपका अन्नामलाई, तो चाहे अन्नामलाई दे दे चाहे इंदिरा गांधी दे दे, इससे आप असमंजस में ना रहिएगा, नाम एक ही है लेकिन इसका परिवर्तित नाम है अन्नामलाई का इंदिरा गांधी। समझ गए ना भैया? तो इंदिरा गांधी नेशनल पार्क या अन्नामलाई नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो तमिलनाडु में है। क्लियर? और आगे है आपका Mudumalai national park, Palani hills national park, Mukurthi national park, Guindy national park, Nellai sanctuary और पॉइंट कैलिमर सेंचुरी। और आपको बता दें इंदिरा गांधी आपके एग्ज़ाम में पूछा जा चुका है और आपका एक मुदुमलाई। क्लियर? तो मलाई खाने कहाँ जाएंगे आप? तमिलनाडु में चले जाइएगा भैया। चलिए आगे बढ़ते हैं उड़ीसा राज्य में। उड़ीसा राज्य में देख लेते हैं हम, एक आपका है Bhitarkanika national park, Simlipal national park, Nandankanan राष्ट्रीय चिड़ियाघर और चिल्का झील। ये भैया बेहद ही इम्पोर्टेंस है, इसको आप सभी को याद कर लीजिएगा। उड़ीसा राज्य का, उड़ीसा राज्य में चार आपके प्रमुख हैं, भितरकनिका, सिमलीपाल, नंदनकानन राष्ट्रीय चिड़ियाघर और चिल्का झील सेंचुरी। समझ गए? तो ये आपके चार जो है उड़ीसा राज्य में बहुत ही फेमस, ये चारों के चारों आपके एग्जाम में आ चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं मिजोरम में। मिजोरम में आपका है Murlen national park, Phawngpui national park और डाम्फा नेशनल, आ, ये डाम्फा आपका वन्य जीव अभ्यारण्य है और बाकी मुरलेन और फवंगपुई ये आपका नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं हम जम्मू कश्मीर राज्य में। जम्मू कश्मीर राज्य में जो कि आपका भारत का सिरमौर माना जाता है, आपका सिर माना जाता है, एकदम सबसे ऊपर टॉप पर। देखते हैं इसमें आपका दाचीगाम नेशनल पार्क। अब इसकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण खास बात यह है, एकमात्र नेशनल पार्क जहाँ पर कश्मीरी महामृग हंगुल पाए जाते हैं। इस बात को नोट कर लीजिएगा और दाचीगाम आपका एग्जाम में पूछा जा चुका है, दाचीगाम नेशनल पार्क। और प्रश्न इस तरह बना था कि हंगुल मृग किस जो है आपके नेशनल पार्क में पाए जाते हैं, तो आपका दाचीगाम है। क्लियर भैया? चलिए आगे बढ़ते हैं हम Salim Ali national park, Kishtwar national park, Hemis High national park. और हेमिस हाई का एकमात्र आपको बताते हैं भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। कौन सा? हेमिस हाई। समझ गए ना? तो भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है? तो हेमिस हाई है। और आपको बता दें इन चारों को, इन चारों को इम्पोर्टेंस में रख लीजिए, ये आपके चारों के चारों आपके एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं। आपका सलीम अली भी आपका भी आ, इसी टेट के एग्ज़ाम में पूछा गया था, आ, याद नहीं आ रहा है, शायद आपका राजस्थान में पूछा गया था। और चलिए अब आगे बढ़ते हैं पश्चिम बंगाल की तरफ। पश्चिम बंगाल की तरफ रुख करते हैं अपना। इसका जो है जो राष्ट्रीय उद्यान है इनको हम देख लेते हैं। सुंदरवन, ये आपका पूछा जा चुका है भैया। Sundarban national park, Buxa national park, Jaldapara national park, Gorumara national park. और आगे आपका है Singalila national park, Neora valley national park. Clear? और इसमें से आपका सुंदरबन आपका पूछा जा चुका है। समझ गए ना भैया? चलिए आगे बढ़ते हैं हम असम राज्य की तरफ। असम राज्य में कौन-कौन से अभ्यारण्य हैं चलिए देखते हैं। और असम को आप इम्पोर्टेंस में दर्ज कर लीजिए, असम का एक भी मत छोड़िएगा, बार-बार पूछा जाता है। चलिए देखते हैं। मानस नेशनल पार्क जो कि एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है, आपका यूपी टेट में ये जो है आपका प्रश्न पूछा जा चुका है। समझ गए ना, यूपी टेट में आपका आ चुका है ये प्रश्न, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरे नंबर पर आपका है काजीरंगा नेशनल पार्क, ये भी आपका एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है, मानस और काजीरंगा। और उसके बाद है आपका नामेरी नेशनल पार्क, राजीव गांधी या ओरांग नेशनल पार्क। या तो आपका ओरांग पूछ ले या फिर आपका राजीव गांधी पूछ ले, आपको गलत नहीं करना है। दोनों नाम जो कि है एक ही है, एक ही राज्य में है और नाम अलग-अलग है, तो नाम परिवर्तित है। क्लियर? पहले ओरांग था और इसमें वर्तमान में राजीव गांधी के नाम से प्रसिद्ध है। और आगे है आपका डिब्रूगढ़, माफ कीजिएगा, Dibrugarh Saikhowa national park. Clear? तो ये आपकी जो है असम राज्य के हो गए। और आगे बढ़ते हैं हम आंध्र प्रदेश राज्य की तरफ देखते हैं इसमें कौन कौन से हैं। पहला आपका है इंदिरा गांधी प्राणी विज्ञान पार्क, इंदिरा गांधी प्राणी विज्ञान पार्क। दूसरा है आपका राजीव गांधी रामेश्वरम नेशनल पार्क। अभी आपने राजीव गांधी पढ़ा था असम राज्य में, क्लियर। तो ऑप्शन के हिसाब से आप चलिएगा। यदि राजीव गांधी नेशनल पार्क पूछे, ऑप्शन में आपका असम दिया हो तो असम ट्रिक करना, आंध्र प्रदेश दिया हो तो आंध्र प्रदेश को करना। क्लियर भैया? चलिए आगे बढ़ते हैं हम, लेकिन ऑप्शन के हिसाब से ही करिएगा। Papikonda national park, Shri Venkateshwara national park, Nagarjuna Sagar या श्रीशैलम नेशनल पार्क। और आपको बता दें यह भारत का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट टाइगर जो कि पार्क माना गया है। तो आपसे पूछेगा, प्रश्न करेगा कि भारत का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट टाइगर पार्क कौन सा माना गया, तो नागार्जुन सागर या फिर आप श्रीशैलम कर सकते हैं। आपको ऑप्शन में चाहे श्रीशैलम या नागार्जुन सागर दिया जाए तो ट्रिक कर दीजिएगा, चाहे दोनों एक साथ करके दे तो ए बी मान लीजिए ए बी में करके दे तो सी आपका बोल दे कि ये दोनों, तो दोनों सही कर दीजिएगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। पुलिकट सेंचुरी, पुलिकट वन्यजीव अभ्यारण्य है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं हम। तेलंगाना है आपके सामने, इसमें है आपका का सुब्रह्म, सुब्र सुब्रह्मानंदा रेड्डी नेशनल पार्क। आपका आगे है मृगावनी नेशनल पार्क, जो कि आपका ये दोनों तेलंगाना में है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे है महाराष्ट्र राज्य। महाराष्ट्र में देख लें बोरीवली यानी संजय गांधी नेशनल पार्क। आपको बता दें बोरीवली जो आपका राष्ट्रीय उद्यान है, इस पर एक बहुत ही सुंदर सी मूवी बनी थी, दिल्ली सफारी। कौन सी मूवी है? दिल्ली सफारी। दिल्ली सफारी। इस मूवी को आप ज़रूर देखिएगा, दिल्ली सफारी को। इसमें कुछ पात्र हैं। इसमें आपको बता दें कि इस पार्क पर काफ़ी ज़्यादा जो है मानवीय गतिविधि होने लगी थी। तो यहाँ पर इस पार्क को जो है कुछ कार्टून्स, मतलब जैसे आपके तोते, बाघ, चीते और हाथी, ऐसे मतलब जानवरों को इसमें दिखाया गया है तथा उनकी आवाज़ को मानव में डब किया गया है, जिसमें अक्षय कुमार और बड़े-बड़े अभिनेता इसमें काम किए हैं। सिर्फ अपना अपना आवाज़ जो है जानवरों के साथ जोड़ा गया है। तो बहुत ही खूबसूरत मूवी है, देखिएगा। और साथ साथ आपको इस पार्क के बारे में आपका दिमाग एकदम सेट हो जाएगा, कभी गलत नहीं करेंगे, ये मेरा वादा है। इस मूवी को देख जरूर देखिएगा, दिल्ली सफारी, जो कि यह संजय गांधी नेशनल पार्क जो कि बोरीवली में स्थित है। बोरीवली एक स्थान है महाराष्ट्र राज्य में। क्लियर? तो ये बोरीवली दिल्ली सफारी मूवी जो है इसी पर बनी बनाई हुई थी, क्योंकि वहाँ का जो वन अभ्यारण्य है उसको जो है मानव गतिविधि इतनी चलने ज़्यादा ज़्यादा बढ़ गई थी कि उसमें जानवरों को उन पर निर्मम हत्याएं की जाती थी, उनको मारा जाता था, हाथियों को मारा जाता था, उनके दांतों को, अन्य जानवरों के चमड़ों को, हड्डियों को तस्करी के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। इसलिए इस पर जब सरकार ने इस पर अपना हाथ जमाया तो जाके इस पर जो है रोक लगी और इसको एक नेशनल पार्क के रूप में घोषित किया गया। क्लियर? चलिए, संजय गांधी नेशनल पार्क यानी बोरीवली नेशनल पार्क। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। Chandoli national park, ता, ता, Tadoba national park, Gugamal national park, Navagaon national park, Melghat राष्ट्रीय अभ्यारण्य। तो ये जो है आपके प्रमुख अभ्यारण्य हो गए महाराष्ट्र राज्य के। लेकिन भैया आपका ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये इस पर पिक्चर बनी है, इसलिए आपको बता दें ये आपके एग्ज़ाम में आ, दो बार आ चुका है। क्लियर? तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा और महाराज ये दिल्ली सफारी या मूवी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हमने देखी है, बहुत खूबसूरत मूवी है, आपको बहुत प्यारा लगेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है आपके सामने अंडमान निकोबार। अब इसके बारे में हम देख लेते हैं अंडमान निकोबार के। पहला आपका है Saddle Peak national park, Mahatma Gandhi marine या Wandoor national park. Mahatma Gandhi marine या फिर दूसरा नाम है वंदूर। तो इससे आप आ, नोट कर लीजिएगा, चाहे वंदूर दे चाहे महात्मा गांधी मैरीन दे, बात एक ही है। सैडल पीक हो गया, महात्मा गांधी मैरीन हो गया और कैंपबेल हो गया, माउंट हैरियट नेशनल पार्क, और आगे है आपका Rani Jhansi marine national park, South Button national park. और आपको बता दें भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क है। हमने आपसे भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा बताया था? हेमिस हाई। और सबसे छोटा कौन सा है? तो साउथ बटन है। आपकी शर्ट में बटन लगी रहती है ना, तो इसे मत भूलिएगा क्योंकि बटन आपकी छोटी है, तो साउथ बटन आपका जो है सबसे छोटा नेशनल पार्क है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं हम।
नोट पॉइंट में इसको आप लिख लीजिए। अंडमान निकोबार में सबसे ज़्यादा वन्य जीव अभ्यारण्य है, समझ गए ना, सबसे ज़्यादा वन्य जीव अभ्यारण्य है अंडमान निकोबार में। और सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो हमने आपसे क्या बताया, एमपी राज्य। क्लियर। और सबसे ज़्यादा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो अंडमान निकोबार में है। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे है आपके सामने हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में आपका है पिन वैली राष्ट्रीय उद्यान, great Himalaya national park, Rohilla national park, ये रोहल्ला दिया है ना, रोहिला कर लीजिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। Kheer Ganga national park, Indrakila national park और सिकरी देवी राष्ट्रीय उद्यान। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, गुजरात राज्य की तरफ रुख करते हैं। इसमें आपका है गिर नेशनल पार्क, इसको भैया नोट कर लीजिए, इम्पोर्टेंस में इसको दर्ज कर लीजिए, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैरीन या कच्छ की खाड़ी नेशनल पार्क, तो मैरीन नाम से दे या कच्छ की खाड़ी दे तो सीधा आप गुजरात पर ट्रिक करिए, समझ गए। चलिए आगे है आपका black buck national park, Vansda national park, जंगली गधा अभ्यारण्य। तो ये सब जो है आपकी गुजरात राज्य में स्थित है, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे आपके सामने है उत्तराखंड राज्य। अब इसके बारे में देख लें। Jim Corbett national park, Jim Corbett national park जो है यह आपका 1935, हाँ आपको बता दें ये 1935, माफ़ कीजिएगा 1936 दिया है। तो यदि आपके ऑप्शन में 1936 ना देकर 1935 भी दे दिया जाए तो गलत नहीं है, दोनों आपका सही है। लेकिन यदि आपका 36 ना दिया हो तो 35 ट्रिक करिएगा, 35 ना दिया हो तो 36 आपका सही हो जाएगा। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है 1936 में बना भारत का पहला राष्ट्रीय पार्क, इसका पूर्व नाम क्या था? हैली नेशनल पार्क था। क्लियर। चलिए, तो ये जो है आप भारत का सबसे पहला राष्ट्रीय पार्क कौन बना? तो जिम कॉर्बेट यानी हैली नेशनल पार्क था, और इसकी स्थापना 1935 या फिर 36 जैसे ऑप्शन में दिया जाए उसे आप करिएगा। क्लियर। और आपको बता दें यह रामगंगा नदी के किनारे जो है स्थित है यह जिम कार्बेट नेशनल पार्क, जो कि उत्तराखंड में है। फूलों की घाटी national park, Nanda Devi national park, Rajaji national park. Clear. ये जो कि है आपका हरिद्वार में है, हरिद्वार जिले में है। क्लियर। फूलों की घाटी नेशनल पार्क ये आपका चमोली में है। समझ गए। और चलिए आगे देखते हैं गंगोत्री नेशनल पार्क, ये भी आपका जो है उत्तराखंड में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है आपके सामने छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में आपका है कांगेर घाटी या Kanger valley national park, Indravati national park और आपका है गुरु घासीदास या नेशनल पार्क। संजय भी दिया जाए तो परेशान ना होइएगा। क्लियर। सिर्फ केवल ऑप्शन आपका छत्तीसगढ़ दिया जाए तो आप उसको ट्रिक कर दीजिएगा, गुरु घासीदास या संजय नेशनल पार्क। और आपको बता दें यहाँ से आपका इंद्रावती नेशनल पार्क आपका आपके एग्जाम में आ चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं, केरल राज्य की तरफ रुख करते हैं अपना। पहला आपका है Silent Valley national park, Periyar national park जो कि जंगली हाथियों के लिए बेहद प्रसिद्ध है। क्लियर। अन्नामुदाई नेशनल पार्क और आगे है आपका एर्नाकुलम नेशनल पार्क, पराम्बिकुलम अभ्यारण्य, इडुक्की अभ्यारण्य। आपको बता दें कि ये जो जितने पार्क हैं केरल राज्य के, साइलेंट वैली, पेरियार, अन्नामुलाई, एर्नाकुलम, पराम्बिकुलम और इडुक्की, ये सभी के सभी आपके एग्ज़ाम में आ चुके हैं। समझ गए ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, कर्नाटक राज्य की तरफ रुख करते हैं। कर्नाटक राज्य में देखते हैं कौन कौन से अभ्यारण्य हैं। पहला आपका है Bandipur national park, Nagarhole Rajiv Gandhi national park. Bandipur आपका आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। और आपका है Anshi national park, Bannerghatta national park, Kudremukh national park, Tungabhadra national park. तो ये आपके कर्नाटक राज्य में हो गए। और आगे है पंजाब में आपका एकमात्र राष्ट्रीय पार्क है हरिके झील वेटलैंड नेशनल पार्क। ये जो है आपका पंजाब राज्य में स्थित है, हरिके झील वेटलैंड नेशनल पार्क। गोवा में आपका है सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य और आगे आपका है भगवान महावीर यानी मोल्लेम नेशनल पार्क। सलीम अली आपका राष्ट्रीय आ, ये जो अभ्यारण्य है, पक्षी अभ्यारण्य है, ये आपका गोवा राज्य में है। क्लियर।
और आपको बता दें सलीम अली जो हैं ये एक पक्षी वैज्ञानिक थे, इन्हीं के नाम पर जो है एक पक्षी अभ्यारण्य खोला गया। और एक आपका सलीम अली नाम से अभ्यारण्य है, कहाँ पर? राष्ट्रीय पार्क है, वो आपका जम्मू कश्मीर राज्य में है। और ये आपका एक पक्षी अभ्यारण्य है, जो कि ये पक्षी वैज्ञानिक थे, इसलिए गोवा में इनका आ, नाम से जो है एक पक्षी अभ्यारण्य खोला गया और एक राष्ट्रीय अभ्यारण्य जो कि आपका जम्मू कश्मीर में है। क्लियर। और भगवान महावीर नेशनल पार्क गोवा में ही है। चलिए आपको आगे बता दें, इम्पोर्टेंस लाइन है, सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य जो कि गोवा में है, जबकि सलीम अली नेशनल पार्क जो है आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है, अभी हमने आपसे ऊपर बताया। चलिए आगे देखते हैं, भारतीय पक्षी विज्ञानी एवं प्रकृतिवादी सलीम अली को वर्ल्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, वर्ल्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो सलीम अली जी को। क्लियर, ये एक पक्षी वैज्ञानिक थे। चलिए आगे देखते हैं, बिहार राज्य में वाल्मीकि नेशनल पार्क है, विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य है और गौतम बुद्ध अभ्यारण्य है। क्लियर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, मेघालय में आपका है एकमात्र नोकरेक नेशनल पार्क है। क्लियर। चलिए अब आगे देखते हैं, हाँ, अब यहाँ पे आपका समाप्त हो गया है। तो मेघालय में आपका नोकरेक नेशनल पार्क है, मेघालय राज्य में स्थित है नोकरेक। तो अब आज का वीडियो आपको कैसा लगा? बेहद ही शानदार तरीके से हमने आज आपको धुआंधार क्लास दी है और इन जो है जितने भी आपसे हमने चर्चा की राष्ट्रीय उद्यानों को, सभी को आप नोट डाउन कर लीजिएगा, उनको याद करने की कोशिश कीजिएगा। और आपसे एक विनती है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने लोगों में शेयर करिएगा, अपने समूहों में शेयर करिएगा, व्हाट्सएप फेसबुक पर टैग करिएगा। फिर मिलते हैं अगले भाग में, अपना ख्याल रखिएगा और साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हैं अगले भाग में, अपना ख्याल रखिए, स्वीट ड्रीम में रहिए, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।